पॉफ्ट राइस केक, मुर्मूरे का केक बनाएंगे जिसको आप पट्टी और चिक्की भी बोलते हैं तो बनाना बहुत असाना चलिए, देखते हैं हम इसकी रेस्पी को हमने इसको कैसे बनाए, पॉफ्ट राइस जो है बजार में इजिली मिल जाते हैं मुर्मूरे के नाम से भी मिल जाते हैं, तो एक बाउल मैंने भरकर ले लिया है और उतना ही मैंने गुड लिया है, गुड थोड़ा कम रखा है, तो अभी हम क्या करेंगे पफ्ट राइस जो है मुर्मूरे को, हम हलका सा 2-3 मिनट रोस्ट कर लेंगे कलर चेंज नहीं होने देंगे, और इसको अच्छा सा, जैसे क्रिस्पी होता है, इस तरीके से कर लेंगे तो अभी हमारा हो गया, हम इसको निकाल लेते हैं, एक बाउल में अब हम उसी कड़ाई में गुड डालेंगे, और गुड के साथ ही एक से दो चमच पानी डालेंगे और इसको अच्छे से उबालाने देंगे, तब तक हमें ट्रे या थाली को ग्रीस कर लेते हैं, जिसमें की हम इस केक को सेट करेंगे तो चारो तरफ से मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है, और अब हम क्या करेंगे, एक बार गुड को चेक करते हैं, तो गुड हमारा मेल्टोना शुरू हो गया है और अच्छे से मेल्ट होते होते, जब इसमें से जाग निकलने लग जाएगी, तो हम इसमें डालेंगे देस की डाल दिया है यह जरूरी डालिएगा क्योंकि इसे शाइन भी आएगी और चिकी अच्छी भी बनेगी अब गुड़ पका है कि नहीं एक कटोरी लेंगे और कटोरी में इसको चेक करेंगे तो अभी गुड़ जो है हमारा बहुत ही नरम है तो इसका मतलब अभी गुड़ हम हम इसमें पॉप ट्राइस डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को बंद कर देंगे गैस बंद करने के बाद इमीजेटली जल्दी से हम इस प्रोसेस को करेंगे और इसको हम सीधे थाली में डालेंगे सारे के सारे मिक् प्लैट करते हुए हम इसको दबाते हुए इसको सेट कर लेंगे साथ में अभी गरम है तो हम इसमें इस तरीके से निशान लगा लेंगे निशान छोटे बड़े कितने आपने करने उसी हिसाब से लगाईए तो केक एकदम ठंडा हो चुका है चिक्की जो है ठंडी हो चुकी ह अब हम इसके उपर एक प्लेट रखेंगे और इसको उल्टा करकर इसमें से सारे के सारे पीसिस जो हैं इस तरीके से निकाल लेंगे इसको आप एक से डेड़ महीना रखिए खाईए स्टोर करिए सर्दियों में गुर खाना अच्छा होता है तो इस चिकी को बनाए और